वैसे तो मैं सबकी पसंद का खाना बनाती रहती हूँ, पर आज बनाया अपनी पसंद का ये नाश्ता, जिसे मैंने बिना मैदा बिना फ्राई किए बनाया है, जो सबको बहुत पसंद आया है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में डेढ़ कप ली है सूजी, ये बारीक वाली सूजी है। थ्री फोर्थ कप लिया है दही। दही वाले कप में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दिया। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। इसे हम मिक्स करेंगे, जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना हम थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालते जाएंगे, क्योंकि सूजी पानी ज़्यादा सोखती है, बट हमें इसका पतला घोल नहीं बनाना है, सेमी सॉलिड बैटर ही बनाना है। तो इसे हम मिक्स करते जाएंगे और पानी डालते जाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे लगभग एक कप पानी डाला है। पानी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, तो आप अपनी अकॉर्डिंग पानी डाल दें। कम ही डालें पहले, क्योंकि बाद में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम उसमें डाल सकते हैं। देखिए इस तरह का हमें बैटर चाहिए। अब इसे हम ढक के आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे लगभग आधा घंटा हो गया है। सूजी को खोल के चेक करते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए सूजी ने पानी अच्छे से सोख कर लिया है, बट थोड़ा सा ये थिक हो गया है। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी, लगभग एक डेढ़ चम्मच के करीब इसमें पानी डाल देंगे और इसे फिर से मिक्स करेंगे। बैटर ऐसा होना चाहिए कि पैन में अच्छे से फैल सके। तो यहाँ पे बैटर पूरी तरह से तैयार है। तो चलिए अब नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन को गैस पे रख दिया है। एक चम्मच तेल डालेंगे, ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, और उसे चारों तरफ से इस तरह से फैला देंगे तेल को, ताकि पूरे पैन में ये तेल लग सके। इसमें दो चम्मच मैंने ये बैटर सूजी का डाल दिया और इसे चारों तरफ से फैला देंगे। ज़्यादा पतला नहीं हो, थोड़ा थिक ही हो, इस तरह से हमें इसको रखना है। अब इसे ढक के दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। तो लगभग तीन मिनट हो गए हैं, चेक करते हैं। ये देखिए नीचे से ये पक गया है, इसे हम पलट दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अब इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ शेजवान सॉस। सॉस आप अपनी पसंद से कोई भी लगा सकते हैं जो आपके पास हो, पर मुझे शेजवान सॉस बहुत पसंद आती है। ये स्पाइसी भी होती है ना, तो मुझे बहुत अच्छी लगती है। अब इसके ऊपर हम कटी हुई वेजीज लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज को इतना लंबा लंबा काट के रख दिया था, उसे हम इस पर लगा देंगे। अब इसके ऊपर मैं चीज़ को ग्रेट करके डाल दे रही हूँ। मैंने यहाँ पे क्यूब वाली चीज़ ली है, आप अपनी पसंद से इस पर मोज़रेला चीज़ या कोई भी चीज़ जो आपको पसंद हो उसे आप डाल सकते हैं। तो इस तरह से बिना मैदा बिना फर्मेंट किए ही ये पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाता है। बहुत ही आसान और बहुत ही झटपट बन जाता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है।
आप एक बार इस तरह से पिज़्ज़ा बनाएंगे ना तो मैदे वाला पिज़्ज़ा खाना आप भूल जाओगे। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा इसके ऊपर पिज़्ज़ा सीजनिंग या मिक्स हर्ब डाल दें। चिली फ्लेक्स अगर आपको पसंद हो तो उसे भी डाल सकते हैं। अब इसे हमें धीमी आंच पे ढक कर रखना है जब तक चीज़ मेल्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं, चेक करते हैं। देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है, नीचे से भी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। मेरी फैमिली में तो सबको ये बहुत पसंद आया। वाह, बहुत ही टेस्टी लग रहा है ना। सिर्फ डेढ़ कप सूजी से मैंने सबके लिए पिज़्ज़ा बना लिया है ना। बहुत ही आसान और टेस्टी नाश्ता। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। तो चलिए अब टेस्ट करते हैं। वाह, बहुत ही टेस्टी बना है। आपको ये पिज़्ज़ा कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you for watching and take care.